बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने पिछले लेक्चर्स में एक Monetary Policy गोल्स को डिस, डिस्कस किया, दूसरा हमने Monetary Policy के टूल्स को डिस्कस किया और फिर नेक्स्ट हम आगे Monetary Policy के इंस्ट्रूमेंट्स को डिस्कस करेंगे। तो ज़्यादा ज़रूरी है कि चूंकि हम Monetary Policy के अंदर जो तीन मेन इश्यूज होते हैं, गोल्स, इंस्ट्रूमेंट्स, टूल्स, उनमें से दो को बड़ी डिटेल में कई लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं, तो इस पॉइंट पे बड़ा ज़रूरी है कि हम जो Monetary Policy Pakistan की है उसको भी इवेल्युएट करते जाएं। मसलन यहाँ कौन से टूल्स यूज़ होते हैं, यहाँ पॉलिसी के गोल्स क्या हैं, यहाँ इंस्ट्रूमेंट कौन सा यूज़ होता है। तो Monetary Policy of Pakistan discuss करते हुए मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादातर स्टेट बैंक के डॉक्यूमेंट्स में से या उसकी वेबसाइट्स में से ज़्यादा चीज़ें आपके साथ शेयर करूं। मसलन सबसे पहला कि Monetary Policy के फंक्शंस क्या है। अब आप स्टूडेंट्स ये ज़हन में रखिएगा कि एक सेंट्रल बैंक के फंक्शंस होते हैं जो कि State Bank of Pakistan Act के अंदर दिए हुए हैं। ये एग्जैक्टली वो फंक्शन नहीं है, ये सिर्फ Monetary Policy की और जनरल स्टेटमेंट के अंदर फंक्शंस दिए हैं, ये सिर्फ वेबसाइट पे दिए हुए हैं। लेकिन इन इन सेंटेंसेस से, इन वर्डिंग से ये बड़ा क्लियर होता है कि पाकिस्तान में जो Monetary Policy है उसका जो मेन फंक्शन है वो प्राइस स्टेबिलिटी है और साथ फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है। दूसरी बात, बड़ा ये क्लियर है सेंट्रल बैंकर्स के एंड पे कि जो Monetary Policy है वो एक स्टेबलाइजेशन टूल है, यानी कि long term growth monetary policy से अचीव ही नहीं हो सकती। ये एक शॉर्ट टर्म स्टेबलाइजेशन टूल है कि अगर इकोनॉमी में आउटपुट अपने पोटेंशियल से कम हो जाए या इन्फ्लेशन अपने टारगेट से हट जाए तो शॉर्ट टर्म के अंदर तो पॉलिसी इंस्ट्रूमेंट के जरिए पॉलिसी टूल चेंज करके जो आउटपुट है या इन्फ्लेशन है या कोई भी और ऐसा टारगेट वेरिएबल है उसको शॉर्ट टर्म में तो चेंज किया जा सकता है, लेकिन लॉन्ग टर्म में इकोनॉमिक ग्रोथ का टारगेट जो है वो सिर्फ Monetary Policy से अचीव नहीं किया जा सकता। अब आते हैं कि पाकिस्तान में Monetary Policy के गोल्स क्या हैं या ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं जो State Bank of Pakistan Act के अंदर लिखे हुए हैं। तो इसमें बड़ा क्लियर है एक्ट कि जो प्राइम रिस्पॉन्सिबिलिटी है Monetary Policy की या सेंट्रल बैंक की, State Bank of Pakistan की, वो प्राइस स्टेबिलिटी है। और अगर प्राइस स्टेबिलिटी जो है वो कंप्रोमाइज ना हो तो फिर क्या है, contribute to the stability of the financial system of Pakistan. यानी कि अगर प्राइस स्टेबिलिटी का टारगेट अचीव हो रहा है या प्राइस स्टेबिलिटी कंप्रोमाइज नहीं हो रही तो साथ जो एडिशनल टारगेट हो जाएगा वो फाइनेंशियल सेक्टर स्टेबिलिटी हो जाएगी। और फिर तीसरे नंबर पे जो आ रहा है वो क्या है, supporting the general economic policies of the federal government To foster development and fuller utilization of the country's productive resources. यानी कि ये कुछ ग्रोथ का एलिमेंट इस सेंटेंस में नजर आ रहा है। जब कंट्री के प्रोडक्टिव रिसोर्सेज एफिशिएंटली यूज होंगे तो इकोनॉमी ग्रो करेगी। तो आप यूं समझ सकते हैं कि ये हायरार्की है, सबसे ऊपर प्राइस स्टेबिलिटी है, फिर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है और फिर इकोनॉमी के प्रोडक्टिव रिसोर्सेज का यूज है जिसमें एम्प्लॉयमेंट भी आ सकता है और इकोनॉमिक ग्रोथ भी आ सकता है। अब अगर हम नॉमिनल एंकर की बात करें, जिसको इंटरमीडिएट टारगेट भी कहते हैं, तो पहली बात तो यह क्लियर है कि पाकिस्तान में कोई एक्सप्लिसिट नॉमिनल एंकर नहीं है इस वक्त। यानी कि एक टाइम में नॉमिनल एंकर मनी सप्लाई हुआ करता था, लेकिन अब जो है वो जब से इंटरेस्ट रेट कॉरिडोर सिस्टम आया है, स्पेशली 2015 ऑनवर्ड, उसके बाद से हम ये कह सकते हैं कि कोई एक्सप्लिसिट इंटरमीडिएट टारगेट या नॉमिनल एंकर नहीं है, बल्कि एग्रीगेट डिमांड को कंट्रोल करके इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया जाता है। यानी कि State Bank of Pakistan aggregate demand को कंट्रोल करता है अगर उसने इन्फ्लेशन रेट को कंट्रोल करना हो। और यह बात यहां पे बड़ी क्लियरली यह भी नोट कर लें कि इन्फ्लेशन का टारगेट या इन्फ्लेशन फोरकास्ट जो उसकी प्रोजेक्शन है वो एक इम्प्लिसिट नॉमिनल एंकर के तौर पे तो लिया जा सकता है, लेकिन कोई एक्सप्लिसिट नॉमिनल एंकर नहीं है। ये बात ज़हन में रखिएगा। अब पाकिस्तान में Monetary Policy के इंस्ट्रूमेंट्स क्या हैं? इंस्ट्रूमेंट्स जो हैं वो दो तरह के हो सकते हैं, क्योंकि इंस्ट्रूमेंट का टॉपिक हमने आगे डिटेल में डिस्कस करना है, गोल्स का और नॉमिनल एंकर का, या इससे पहले जो हम और बात टूल्स का आगे स्लाइड आएगी, हम ये चीजें तो डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन इंस्ट्रूमेंट का टॉपिक आगे पढ़ना है तो मैं पहले ही आपको वैसे आइडिया दे दूं कि इंस्ट्रूमेंट दो तरह के होते हैं, या तो मॉनेटरी बेस यानी कि कोई ना कोई मॉनेटरी एग्रीगेट होता है, या जो होता है वो शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट होता है। तो पाकिस्तान में जो Monetary Policy का इंस्ट्रूमेंट है वो शॉर्ट टर्म इंटरेस्ट रेट है, और अगर स्पेसिफिकली आप जाएं तो ये overnight money market repo rate है, जिसको हम पहले डिस्कस कर चुके हैं कि ये क्या होता है। और इस इंस्ट्रूमेंट के लिए State Bank of Pakistan एक ऑपरेटिंग टारगेट सेट करता है, उस ऑपरेटिंग टारगेट को एसबीपी पॉलिसी रेट कहते हैं, जो कि overnight money market repo rate के लिए टारगेट का काम करता है। और फाइनली Monetary Policy के टूल्स क्या यूज होते हैं पाकिस्तान के अंदर, वो जो कन्वेंशनल टूल्स हमने Monetary Policy के पढ़े थे किसी भी मुल्क के लिए, वो जाहिर है पाकिस्तान में भी यूज होते हैं, जिनमें एक एसबीपी रिवर्स रिपो रेट है जिसे हम सीलिंग रेट या डिस्काउंट रेट भी कहते हैं, एसबीपी रिपो रेट है जिसे फ्लोर रेट कहते हैं या इंटरेस्ट ऑन रिजर्व्स भी बोलते हैं, ओपन मार्केट ऑपरेशन है और रिजर्व रिक्वायरमेंट है। रिजर्व रिक्वायरमेंट के अंदर एक करेंसी रिजर्व रेशो है और एक स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रिक्वायरमेंट है। तो ये दो तरह के जो हैं वो आपके रिजर्व रिक्वायरमेंट्स होती हैं। ये बेसिकली दोनों रिक्वायर्ड रिजर्व का पार्ट है। एक्सेस रिजर्व्स कमर्शियल बैंक की अपनी ऑप्शन होती है, वो इसके अलग होता है। Thank you.